Hello everyone. Let us move on to the final part of the chapter number 6. As you know that the name of the chapter is On the Face of It, which is written by Susan Hill. But before going through the final part of the chapter, let us revise the previous part. Previous part में हमने ये डिस्कस किया कि डेरी मिस्टर लैम से बातचीत कर रहा है और डेरी को उनके साथ अब बात करना बहुत अच्छा लग रहा है। वो अपनी कुछ पसंद बातें भी बताता है मिस्टर लैम को, जो चीज़ उसको पसंद है। उसके बाद वो एक बात और कहता है कि वो कुछ लोगों से नफ़रत करता है, कुछ लोग हैं जिनसे वो नफ़रत करता है। मिस्टर लैम उसको बताते हैं कि इंसान की वैल्यू होती है, जिस चीज़ को वो नफ़रत कह रहा है, तो ये जो नफ़रत है ना, ये उसको अंदर से ख़त्म कर रही है। नफ़रत इतना हर्ट कर रही है जितना एसिड भी नहीं करता उसको, क्योंकि एसिड ऊपर से गलाता है और नफ़रत अंदर से ख़त्म करती है, इंटरनल पेन देती है। तो बेसिकली मिस्टर लैम ये कहना चाह रहे हैं कि जो उ-, उसकी सोच है कि इंसान नथिंग है, इंसान नथिंग नहीं होता। वो बता रहे हैं कि लोगों की एक इम्पोर्टेंस होती है, हर इंसान इम्पोर्टेंट होता है। Love all mankind, love is the solution of all diseases. उसके बाद डेरी जो है वो अपना टॉपिक चेंज कर देता है और वो उनसे कहता है कि मुझे आपका गार्डन बहुत पसंद है। मिस्टर लैम उसको कहते हैं कि, कि तुम कभी भी आ सकते हो इस गार्डन में। डेरी का मानना यह है कि ये उसका घर नहीं है, लेकिन मिस्टर लैम कह रहे हैं नहीं, हर चीज़ तुम्हारी हो सकती है अगर तुम चाहो तो। डेरी कहता है अगर आप नहीं होंगे तब भी मैं आ सकता हूँ क्या? तो मिस्टर लैम कहते हैं बिल्कुल आ सकते हो, और हो सकता है तुम्हें यहाँ पर दूसरे लोग मिल जाएं। डेरी जब ये बात सुनता है कि दूसरे लोग मिल जाएं तो वो कहता है कि नहीं, फिर तो लोग माइंड करेंगे, मेरे को देखेंगे, मेरे चेहरे को देखेंगे, तो वो मेरे चेहरे को देखकर एकदम भाग जाएंगे, यानी मेरा चेहरा उनको आने से रोकेगा यहाँ पर। Now let us move on to the final part of the chapter. Mister Lamb said, they might, they might not. You would have to take the risk. So would they? अब मिस्टर लैम उसको कह रहे हैं हाँ हो सकता है कि वो लोग भाग जाएं, वो लोग माइंड भी करें, लेकिन तुम्हें रिस्क उठाना पड़ेगा और उन लोगों को भी उठाना पड़ेगा रिस्क। डेरी कह रहा है no, you would, you might have me and lose all your other friends because nobody wants to stay near me if they can help it. तो डेरी ने क्या कहा कि मुझे रिस्क नहीं उठाना पड़ेगा, आपको उठाना पड़ेगा। मेरे यहाँ होने से बाकी सब दोस्त आप, आप जो हैं वो खो देंगे।
Mister Lamb, I have not moved. नहीं, अब तक तो मैं नहीं गया, अब तक तो ऐसा नहीं हुआ मेरे साथ। तो डेरी कहता है हाँ अभी तक तो नहीं हुआ है। Mister Lamb, when I go down the street the kids shout Lammy Lamb, but they still come into the garden, into my house. It's a game. They are not afraid of me. Why should they be? Because I am not afraid of them. That's why not. जब मिस्टर लैम उसको कहते हैं कि जब मैं गली में निकलता हूँ, स्ट्रीट में जाता हूँ, तो बच्चे मुझे कहते हैं लैमी लैम, लेकिन तब भी जो बच्चे मुझे चिढ़ाते हैं ना, वो तब भी गार्डन में आते हैं, मेरे घर में आते हैं। ये उनके लिए एक गेम है, वो मुझसे नहीं डरते, दे आर नॉट अफ्रेड. और क्यों डरेंगे वो मुझसे? क्योंकि मैं भी नहीं डरता उनसे, दैट्स वाई नॉट. तो मिस्टर लैम ये कहना चाहते हैं तुम लोगों से डरना बंद करो, तब जाकर लोग तुमसे डरना बंद करेंगे। Derry, did you get your leg blown off in the war? Mister Lamb, certainly. अब डेरी जो है वो उनसे कह रहा है क्या आपकी जो ये टांग है ये वॉर में चली गई थी? तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ बिल्कुल उसी में चली गई थी। Derry said, how will you climb on a ladder and get the crab apples down then? तो डेरी उनसे एक क्वेश्चन करता है, तो फिर आप ये जो क्रैब एप्पल्स हैं वो कैसे तोड़ेंगे? आपके तो तकलीफ़ है पैर में भी, आपका एक पैर नहीं है, तो कैसे करेंगे आप ये काम? How will, how will you climb, कैसे चढ़ेंगे? तो मिस्टर लैम उसको कह रहे हैं, oh there is a lot of things I have learned to do and plenty of time for it, years I take it steady. कि बहुत सी चीज़ें हैं जो मैंने अब तक सीख ली हैं, लेकिन बहुत टाइम लगा मुझे ये सब सीखने में, सालों लग गए, लेकिन मैं आराम आराम से सारे काम कर लेता हूँ। Derry, if you fell and broke your neck, you could lie on the grass and die if you were on your own. अब डेरी जो है वो कहता है कि अगर आप गिर पड़े तो, अपनी गर्दन को तुड़वा लिया तो, और आप घास पर लेटे होते और मर जाते तो क्या होता? अगर आप ये सारे काम अपने आप करोगे तो ऐसा हो सकता है। मिस्टर लैम कहते हैं हाँ हो सकता है ऐसा, बिल्कुल हो सकता है। Derry, you said I could help you, आपने कहा था ना कि तुम मेरी मदद कर सकते हो, मैं आपकी मदद कर सकता हूँ।
तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ अगर चाहो तो कर सकते हो मेरी मदद। Derry, but my mother will want to know where I am. It's three miles home, across the fields. I am fourteen, but they still want to know where I am. अब डेरी जो है वो उनको कह रहा है कि मैं आपकी मदद कर तो दूँ, लेकिन मेरी मम्मी मेरी फ़िक्र कर रही होंगी, उन्हें चिंता हो रही होगी कि मैं कहाँ पर हूँ, और मेरा घर तो थ्री माइल्स दूर है, अक्रॉस द फील्ड्स, यानी उन फील्ड्स के पार है, तीन मील दूर है। ये बात वो उनको कह रहा है। और मैं तो चौदह साल का हूँ, लेकिन तब भी उन्हें फ़िक्र हो रही होगी, तब भी वो जानना चाह रही होंगी मैं कहाँ पर हूँ। मिस्टर लैम कहते हैं हाँ लोग तो चिंता करते हैं, बिल्कुल करेंगे। डेरी कह रहा है कि अरे चिंता नहीं करते हैं, पीपल फस, पीपल तो बात का बतंगड़ बनाते हैं, people fuss. Mister Lamb, go back and tell them. अब मिस्टर लैम उसको कह रहे हैं ठीक है जाओ और अपनी मदर को इन्फॉर्म करके आओ कि मुझे वापस आना है गार्डन में और मिस्टर लैम की मदद करनी है। तो डेरी कह रहा है, अब अब फिर से वो बहाना बना रहा है, कह रहा है नहीं तीन मील दूर है मेरा घर, कैसे जाऊँ मैं। Mister Lamb, it's a fine evening, you have got legs. Mister Lamb कह रहे हैं कितनी अच्छी शाम है ये, और तुम्हारे तो पैर भी हैं, क्योंकि मिस्टर लैम के तो पैर नहीं है, वो दौड़ तो सकते नहीं है ठीक से, तो तुम तो जाकर अपनी माँ को इन्फॉर्म कर दो और वापस आ जाना। Derry, once I got home they would never let me come back. Derry कह रहा है अगर मैं एक बार घर चला गया ना तो मेरे पेरेंट्स मुझे वापस नहीं आने देंगे। तो मिस्टर लैम अब यहाँ पर उसको चैलेंज करेंगे। देखो Mister Lamb, once you got home you would never let yourself come back. अब यहाँ पर मिस्टर लैम क्या कर रहे हैं कि उसको चैलेंज कर रहे हैं, क्योंकि वो ब्लेम किसको दे रहा है, घर वालों को दे रहा है, बहाना बना रहा है कि, कि वो वापस नहीं आ पाएगा। अब मिस्टर लैम उसको चैलेंज क्यों कर रहे हैं, ताकि वो इस चैलेंज को एक्सेप्ट करे। तो वो कह रहे हैं अरे एक बार तुम घर चले गए ना तो तुम खुद आना नहीं चाहोगे, you would never let yourself come back. तो यहाँ पर अब क्या हो रहा है कि डेरी को चैलेंज किया है, इससे ये पता चलेगा कि उसके अंदर चेंजेस आए हैं कि नहीं आए हैं। तो डेरी डेरी के अंदर चेंजेस आ आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, ये अब ये काम शुरू हो रहा है धीरे धीरे। Derry, you don't know, you don't know what I what I could do. Derry को जब मिस्टर लैम चैलेंज कर रहे हैं कि तुम एक बार चले जाओगे तुम खुद नहीं आना चाहते हो, तो डेरी कहता है नहीं आप मुझे नहीं जानते, आप मुझे बिल्कुल नहीं जानते हैं, मैं क्या कर सकता हूँ ये आप नहीं जानते हैं।
Mister Lamb, no, only you know that. तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ मुझे नहीं पता, ये तो तुम ही जानते हो कि तुम क्या कर सकते हो। डेरी, इफ़ आई चूज़, अब यहाँ पर वो चूज़ की बात कर रहा है, इट मीन्स डिसीजन लेना शुरू कर रहा है वो। अब तक उसने नहीं किया ये काम, अब वो डिसीजन ले रहा है कि मैं तुम्हें नहीं बता सकता कि मैं क्या कर सकता हूँ। Mister Lamb, oh if you choose. तो मिस्टर लैम कह रहे अच्छा डिसीजन लोगे तुम, इफ़ यू चूज़, अगर डिसीजन लोगे, अच्छा। I don't know everything boy, मैं तुम्हारी हर चीज़ तो नहीं जानता लड़के। I can't tell you what to do, मैं तुम्हें नहीं बता सकता कि तुम क्या कर सकते हो। डेरी, दे टेल मी, अब वो फिर से कह रहा है अरे वो जो घर पर है ना मेरे पेरेंट्स, दे, दे कौन है यहाँ, पेरेंट्स की बात हो रही है, वो मुझे बताते हैं मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, मतलब मेरी मर्जी नहीं चलती है, वो मुझे कहते हैं कि तुम्हें क्या करना है क्या नहीं करना है। तो वो कहेंगे अगर मुझे आने को तो मैं आऊँगा, नहीं तो मैं नहीं आ पाऊँगा। Mister Lamb, do you have to agree? तो मिस्टर लैम उसको पूछ रहे हैं तो क्या तुम्हें माननी है उनकी बात? मत मानो, तुम खुद डिसीजन लो ना, क्यों नहीं ले पा रहे हो? Derry, I don't know what I want, I want something no one else has got or ever will have, something just mine, like this garden. I don't know what it is. Derry कह रहा है मुझे ऐसी चीज़ें चाहिए, मुझे चाहिए कुछ ऐसा जो आज तक किसी को ना मिला हो, कुछ ऐसा जो मेरा हो, अपना खुद का हो, जैसे कि ये गार्डन। किसका गार्डन? मिस्टर लैम का गार्डन। उसकी बात को वो कह रहे हैं कि जैसे कि आपके पास ये गार्डन है ना, ऐसे ही मेरे को भी अपनी एक कोई ना कोई चीज़ चाहिए ऐसी। डेरी, हाउ? नहीं, मिस्टर लैम कह रहे हैं उसको, यू कुड फाइंड आउट, तो तुम ढूंढ सकते हो, तुम भी ये मेरी तरह एक कोई चीज़ ढूंढ लो ऐसी जो तुम्हारी अपनी हो। तो डेरी कह रहा है कि कैसे? मिस्टर लैम कहते हैं वेटिंग, वॉचिंग, लिसनिंग, इंतज़ार करके, वॉच करके, लिसन करके, सिटिंग हियर और गोइंग देयर, यहाँ बैठकर या उधर जाकर। I will have to see to the bees, जैसे मैं जा रहा हूँ, यहाँ बैठा हुआ था ना अभी, अब मैं जा रहा हूँ अपनी बीज को देखने के लिए। सिटिंग हियर, मुझे अपनी बीज को देखने जाना है। Derry, those other people who come here, do they talk to you, ask you things? Derry फिर से कोई क्वेश्चन पुट अप कर देता है उनसे और उनसे कहता है कि वो जो अदर पीपल यहाँ पर आते हैं गार्डन में, क्या वो आपसे बातचीत करते हैं और आपसे चीज़ों के बारे में पूछते हैं? कुछ ना कुछ तो करते होंगे ना बात वो आपसे। तो मिस्टर लैम कहते हैं सम डू सम डोंट, I ask them, I like to learn. Mister Lamb बता रहे हैं हाँ कुछ हैं जो मुझसे बातचीत करते हैं, आते हैं जब यहाँ पर और बहुत सी चीज़ें पूछते भी हैं, लेकिन कुछ नहीं भी पूछते हैं, कुछ ऐसे भी हैं और मुझे सीखना अच्छा लगता है। तो वो अब डेरी को बता रहे हैं कि मैं बहुत सी चीज़ें सीखता भी हूँ लोगों से। Derry, I don't believe in them, I don't think anybody ever comes. You are here all by yourself and miserable and no one would know if you were alive or dead and nobody cares. Derry जो है वो मिस्टर लैम को कहता है मुझे तो विश्वास नहीं है कि कोई यहाँ पर आता जाता भी होगा, कभी आया भी होगा। आप यहाँ खुद अकेले हो, लाचार हो और किसी को पता भी नहीं चलेगा। अगर आप मर भी गए या ज़िंदा भी रहो तो भी किसी को पता नहीं चलने वाला। Nobody cares. Mister Lamb, you think what you please, जैसा तुम सोचते हो वैसा सोचो, तुम्हारी मर्जी है, तुम्हारी खुशी है, जैसा तुम चाहो। Derry, all right then, tell me some of their names. अब डेरी कह रहा है अच्छा जो लोग आते हैं यहाँ पर ज़रा उनमें से किसी के नाम तो बताना मुझे, नाम पता है? तो मिस्टर लैम जो है वो कहते हैं व्हाट आर नेम्स, नाम में क्या रखा है? टॉम, डिक और हैरी। तो यहाँ पर जो मिस्टर लैम है वो एक इडियम दे रहे हैं, आम लोगों के नाम बता देते हैं, जैसे रेफर कर देते हैं ordinary people in general, Tom, Dick और हैरी, जैसे हम लोग बोल देते हैं इडियम्स के तरीके से। तो वो भी कह रहे हैं नाम में क्या रखा है, टॉम, डिक और हैरी, इस तरीके के नाम। Getting up, I am off down to the beach. अब मिस्टर लैम वहाँ से खड़े हो चुके हैं क्योंकि उनको जाना है अपनी बीच को देखने के लिए। तो वो कह रहे हैं कि मैं जा रहा हूँ, I am off down to the beach. Derry, I think you are daft, crazy. अब डेरी जो है वो एकदम से कह रहे हैं अजीब से आदमी है ये, है। तो उनको कहता है कि मुझे लगता है कि आप थोड़े सनकी हैं, डाफ्ट हैं, क्रेजी हैं। Mister Lamb, that is a good excuse. Mister Lamb कहते हैं बहुत अच्छा बहाना है ये तुम्हारा, मुझे इस तरीके से जो आप तुम बोल रहे हो बहुत बढ़िया तरीका है, that is a good excuse. Derry, किस बात का बहाना है? What for? You don't talk sense. क्या आप पागलों जैसी बातें नहीं करते हैं? हैं? मतलब वो कह रहे हैं, वो डेरी को, डेरी जब कहता है कि गुड एक्सक्यूज़ है, तो मिस्टर लैम ये बात कहते हैं उसको कि मैं पागल हूँ, अच्छा बहाना है, मत आना वापस, आने की कोई ज़रूरत नहीं है। Mister Lamb, good excuse not to come back, अच्छा बहाना है, वापस आने नहीं आना कोई बात, मत आना कोई बात नहीं।
And you have got a burnt up face and that is other people's excuse. तो मिस्टर लैम उसको ये बात भी कह रहे हैं कि तुम्हारा जो चेहरा है वो जला हुआ है और ये जो चीज़ है तुम्हारी, चेहरा जो जला हुआ है, ये चीज़ बाकी लोगों के लिए एक बहाना बन जाती है, ये बहाना है। तो अब डेरी जो है वो कह रहा है you are like the others, you like to say things like that. आप बिल्कुल दूसरों की तरह हैं, जैसे दूसरे लोग चीज़ें बोलते हैं ना वैसे ही आप बोलते हैं। If you don't feel sorry for my face, अगर आप मेरे लिए मेरे चेहरे को देखकर सॉरी फील नहीं कर सकते तो you are frightened of it. And if you are not frightened you think I am ugly as a devil. तो अब डेरी जो है वो ये बात कह रहा है मिस्टर लैम को कि आप भी है ना औरों की तरह जो है वो डरते हैं मेरे चेहरे से, और आप ये सोचते हैं कि मैं बहुत भद्दा हूँ, I am ugly as a devil, I am a devil, don't you? क्या ऐसा नहीं सोचते आप? ज़ोर से चिल्ला कर वो ये बात कह रहा है, शाउट करके। मिस्टर लैम सुनते नहीं है क्योंकि वो उठ गए हैं, वो चले गए हैं अपनी बीज को देखने के लिए, वो दूर जा रहे हैं धीरे धीरे। तो mister Lamb does not reply, उन्होंने शायद उसकी बात को सुना नहीं है। He has gone to his bees, वो उस अपनी बीज को देखने के लिए जा चुके हैं। डेरी चुप हो जाता है। No you don't, I like it here. तो डेरी धीरे से बोल रहा है अब ये बात, क्योंकि मिस्टर लैम दूर हो चुके हैं, उन्हें सुनाई नहीं दे रहा, वो काफ़ी दूर चले गए हैं। तो डेरी धीरे से कह रहा है, नहीं आप नहीं ऐसा कर सकते, मुझे यहाँ, मुझे यहाँ आना पसंद है, मैं आऊँगा यहाँ पर, देख लेना, I like it here. Derry gets up and shouts. अब डेरी जो है वो उठ गया है क्योंकि मिस्टर लैम भी गार्डन से जा चुके हैं, और ज़ोर से चिल्ला कर कह रहा है, अब मैं जा रहा हूँ, मैं नहीं आऊँगा यहाँ पर, देखना, आप इंतज़ार करना, मैं दौड़ सकता हूँ, मेरे टिन के लेग नहीं है। और फिर वो कहता है I will be back, मैं आऊँगा। यहाँ पर उसने ये बात कही है कि मैं जा रहा हूँ और मैं वापस आऊँगा, आप देखना, आप इंतज़ार करना, मैं दौड़ सकता हूँ। यानी ये वही बातें हैं जो मिस्टर लैम ने उसको बोली थी कि तुम्हारे दो पैर हैं लड़के, तुम जा सकते हो, तुम वेट कर सकते हो, तुम देख सकते हो। ये सारी बातें अब वो डेरी बोल रहा है, यानी पॉजिटिव थिंकिंग उसके अंदर आ रही है। और वो कह रहा है कि देखो मैं नहीं डरता, मैं आऊँगा ज़रूर वापस आप, आपकी हेल्प करने। Derry runs off silence, Derry चला जाता है चुपचाप। The sounds of the garden again. अब Mister Lamb to himself, there my dears, that's you see too, oh you know, we all know I will come back. They never do, though not them, never do come back.
तो अब मिस्टर लैम्ब जो हैं वो उसको कहते हैं, मतलब धीरे से बोल रहे हैं, चले गए हैं वो, तो कह रहे हैं माय डियर देखेंगे, तुम भी जानते हो मैं भी जानता हूँ, I will come back. वो नहीं आते हैं, जो कहते हैं ना ऐसा कि हम आएंगे, वो नहीं आते हैं। वो बोलते हैं सब कि वापस आऊँगा, लेकिन कभी नहीं आते हैं। और इस तरीके से गार्डन की जो आवाज़ थी वो धीरे धीरे कम होती चली गई। सेकंड सीन हमारा जो है वो डेरी के घर का है। अब वो घर पहुंच चुका है और उसकी मदर उसको समझा रही हैं, क्योंकि डेरी ने घर जाकर जब मिस्टर लैम के बारे में बोला तो उसकी माँ मिस्टर लैम को पहले से जानती थी, क्योंकि लोग उनके बारे में काफ़ी बातें करते हैं, बच्चे चिढ़ाते हैं, तो मिस्टर लैम को वो जानती हैं, इसलिए वो कह रही हैं, उसकी माँ जो है वो उसको समझाने की कोशिश कर रही हैं। क्या कह रही हैं? You think I don't know about him, मतलब तुम ये सोचते हो कि मैं मिस्टर लैम के बारे में कुछ नहीं जानती हूँ। I haven't heard things, मैं उनके बारे, मैंने उनके बारे में क्या सुना नहीं है, बहुत कुछ सुना है मैंने उनके बारे में। मतलब वो उसको डांट रही हैं कि तुम वहाँ क्यों गए थे, इस तरीके से वो उसको डांट रही हैं। तो डेरी कहना है you shouldn't believe all you hear, कि जो कुछ आप सुनती हैं ना उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए। लोग क्या कहते हैं उस पर क्यों भरोसा करो। It means यहाँ पर वो अपनी माँ को अब समझा रहा है, जो चीज़ मिस्टर लैम ने उसको समझाई वो अब अपनी मदर को समझा रहा है। तो पॉजिटिव हो गया है वो लड़का कि लोगों की बात पे भरोसा क्यों करते हो। तो वो अब माँ से कह रहा है कि आपने मिस्टर लैम के बारे में जो कुछ भी सुना है उस पर भरोसा कैसे करती हैं आप। Mother, been told, warned, we have not lived here 3 months, but I know what there is to know and you are not to go back there. उसकी माँ उसको डांट कर कह रही हैं, बहुत लोग बता चुके हैं मुझे, हम यहाँ 3 महीने नहीं रहे हैं, बता रही हैं वो। We have not lived here 3 months but I know, पर मुझे पता है, जो भी जानने वाली बातें हैं वो सब मैं जानती हूँ, और तुम वहाँ नहीं जाओगे वापस। कहाँ नहीं जाओगे? गार्डन में वापस नहीं जाओगे। It means उसकी मदर ने उसको घर पर रोक लिया है। What are you afraid of? तो टेरी जो है वो कह रहा है अपनी माँ से, किस बात से डरती हैं आप, किस चीज़ से डर है आपको? What do you think he is, आप क्या सोचती हैं उनके बारे में? An old man with a tin leg, एक बूढ़े आदमी हैं जिनका टिन का लेग है, एक बड़े से घर में रहते हैं बिना कर्टेन्स के, एक गार्डन है उनका। And I want to be there, और मैं वहाँ जाना चाहता हूँ। And sit and listen to things. तो सेम जो बातें मिस्टर लैम ने बोली थी वो सारी बातें वो अब अपनी माँ से कर रहा है कि मुझे वहाँ जाना अच्छा लगता है, मैं वहाँ बैठूंगा, वहाँ चीज़ों को सुनूंगा, लिसन एंड लुक, देखूंगा। मदर कहती है लिसन टू what. अब मदर जो है वो उसको डांट कर कह रही है क्या लिसन करोगे, हम्म, listen to what.
तो डेरी बोल रहा है, bees singing, him talking. Derry बता रहा है मिस्टर लैम के बारे में, कह रहा है कि वहाँ जो बीज हैं वो सिंग करेंगी, और हिम कौन है यहाँ पर, हिम मिस्टर लैम की बात कर रहा है। वो मिस्टर लैम बात करते हैं मुझसे और वहाँ पे जो बीज हैं वो गाना गाती हैं, ये सुनूँगा मैं वहाँ जाकर, ये सब चीज़ें देखूँगा वहाँ जाकर। Mother, and what is he got to say to you? अच्छा, तो क्या है उनके पास जो तुम्हें वो बताएँगे? डेरी, थिंग्स दैट मैटर, वो चीज़ जो मैटर करती हैं। Things nobody else has ever said, ऐसी चीज़ें जो आज तक किसी ने भी नहीं बताई मुझे। Things I want to think about, चीज़ें जिनके बारे में मैं सोचना चाहता हूँ। तो मदर कहती हैं, then you stay here and do your thinking, you are best off here. माँ ने उसको डांट दिया है, कह रहा है ठीक है यहीं रहो और सोचते रहो, यही तुम्हारे लिए अच्छा है कि तुम यहीं हो। Derry, I hate it here. Derry कह रहा है नहीं मुझे नफरत है यहाँ रहने से, मुझे यहाँ नहीं रहना। यानी अब वो घर में रहना भी नहीं चाहता। जो बच्चा हमेशा घर में रहता था, उसकी माँ उसको बाहर नहीं भेजती थी, आज वो ज़िद कर रहा है कि नहीं मैं यहाँ नहीं रहूँगा, मुझे बाहर निकलना है। अब लोगों का डर ख़त्म हो गया उसके, उसका लोगों से नहीं डरता वो। Mother, you can't help the things you say. तो मदर जो है वो उसे कह रही हैं इसमें तुम्हारी गलती नहीं है जो कुछ तुम कह रहे हो। आई फॉरगिव यू, इसके लिए मैं तुम्हें माफ़ करती हूँ। It's bound to make you feel bad things and say them, I don't blame you. तो यहाँ इट्स क्या है, ये मदर जो कह रही है इट्स बाउंड, इट्स फेस को कहा गया है, वो जो चेहरे पर उसके दाग है उसको कहा है। यही तुम्हें बुरा फील कराता है, ये जो कह रहा है ना ये तुम्हें बुरा फील कराता है और तुमसे बुरी चीज़ें बुलवाता है। आई डोंट ब्लेम यू, मैं तुम्हें उसका ब्लेम नहीं देती। Derry, it's got nothing to do with my face and what I look like. तो वो कह रहा है जो कुछ भी आप बोल रही हैं इसमें मेरे फेस का कोई कनेक्शन नहीं है, मैं कैसा भी दिखता हूँ। तो अब यहाँ पे वो सारी बातें कह रहा है, I don't care about that and it is not important. यानी ये सब चीज़ें अब इम्पॉर्टेंट नहीं है उसके लिए कि मैं कैसा दिखाई देता हूँ और मेरे चेहरे को लेकर जो बातें आप लोग कह रहे हैं, it's got nothing to do with my face कि मैं कैसा दिखता हूँ, I don't care about, it's what I think and I feel. तो ये क्या है, ये सब पॉजिटिव थिंकिंग है। अब फाइनली अब डेरी को समझ आ रहा है कि उसके फेस का जो दाग है उससे उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। उसके चेहरे पर जो हुआ वो, वो सब चीज़ें जो हैं वो सब अब ख़त्म हो रही है। उसके जो नेगेटिव एटीट्यूड्स थे वो अब धीरे धीरे ख़त्म हो रहे हैं, उसके पॉजिटिव एटीट्यूड्स अब धीरे धीरे आ रहे हैं।
But I am going, वो कह रहा है लेकिन मैं जा रहा हूँ, मतलब वो माँ की बात को अब नहीं समझ समझ रहा है। And I am going back there, वो कह रहा है कि मैं वापस जा रहा हूँ वहाँ पर, ओनली टू हेल्प हिम, सिर्फ उनकी मदद करनी है मुझे, विद द क्रैब एप्पल्स। किस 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 लिए मदद करनी है? क्योंकि वो क्रैब एप्पल्स को तोड़ेंगे सीढ़ी पर चढ़कर, तो उनकी मदद करने जाना है उसको अब। Only to look at things and listen, वही बात वो कह रहा है फिर से। बट I am going, मैं जा रहा हूँ। तो मदर कह रही यू विल स्टॉप here, तुम्हें यहीं रुकना होगा, रुक जाओ यहीं पर ही। डांट कर उसको फिर से चुप करा रही है। Derry, oh no, oh no, because if I don't go back there I will never go anywhere in this world again. तो डेरी जो है वो दरवाजे को एकदम से धक्का देता है, स्लैम करता है, मतलब बाहर जाता है और दरवाजे को एकदम बंद कर देता है, तो उसकी आवाज़ आती है दरवाजे की, और वो डेरी जो है वो वहाँ से चला जाता है ये कहकर नहीं नहीं, बिकॉज अगर मैं वहाँ नहीं गया वापस तो I will never go anywhere, तो मैं कहीं भी नहीं जा पाऊँगा इन दिस वर्ल्ड अगेन। अब डेरी जा चुका है, दौड़ता दौड़ता गया है और हाँफ रहा है, पैंटिंग, पैंटिंग यानी हाँफ रहा है। And I want the world, I want it, I want it. वो चिल्लाते हुए जा रहा है, कह रहा है कि मुझे ये दुनिया चाहिए, मैं चाहता हूँ इस दुनिया को, मैं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ। और धीरे धीरे जो सांस की जो आवाज़ थी वो हाँफ रहा था, वो धीरे धीरे कम होती चली गई। तो ये सीन हमारे सेकंड सेकंड सीन था जो मदर और उसके बीच में हुआ, जिसमें मदर और उसके बीच में कन्वर्सेशन था और उसने सारी जो बातें थी सब पॉजिटिव बोली हैं, कोई भी नेगेटिव थॉट उसके दिमाग में नहीं था इस टाइम पर। सीन थ्री आता है again Mister Lamb's garden. Garden में साउंड हो रहा है, noise of a branch shifting, यानी किसकी आवाज़ आ रही है, ब्रांच शिफ्ट हो रही है, जैसे पेड़ ब्रांच टूटने की आवाज़ आती है, एप्पल्स थम्पिंग डाउन, एप्पल्स गिर रहे हैं नीचे ज़मीन पर, उसकी आवाज़ आ रही है। द ब्रांच शिफ्टिंग अगेन, और ब्रांच दोबारा से शिफ्ट हो रही है। ये सारी आवाज़ें वहाँ पर आ रही हैं अब। तो सारी आवाज़ें जब आती हैं तो अब डेरी जो है, Mister Lamb, steady, that's got it, that's it, more apples fall, and again that's it, and a creak, a crash, the ladder falls back, Mister Lamb with it, a thump, the branch swishes back, creaks, then silence. Derry opens the garden gate, still panting. Derry जो कि दौड़ता दौड़ता गार्डन का दरवाज़ा खोलता है और दौड़ता दौड़ता आता है और हाँफ रहा है।
तो उसने कुछ आवाज़ सुनी है। कैसी आवाज़ सुनी है? चर्र चर्र की आवाज़ आती है, क्रीक, क्रैश यानी टूटने की आवाज़ आ रही है। और लैडर जो है वो फॉल्स हो चुका है, यानी सीढ़ी नीचे गिर गई है। और मिस्टर लैम उसके साथ साथ नीचे गिरे गिरे हैं। एकदम थम्प की आवाज़ आई है, क्योंकि उन, वो नीचे गिरे तो आवाज़ आ रही है thump. The branch swish swishes back, branch जो है वो सरसरा रही है, धीरे साउंड निकल रहा है। देन साइलेंस, और उसके बाद एकदम साइलेंस हो जाता है। डेरी ने दरवाज़ा खोल दिया है गार्डन का और वो हाँफ रहा है। और डेरी एकदम से दौड़कर उनके पास जब पहुँचता है तब तक वो गिर चुके हैं। You see, you see, I came back, you said I wouldn't and they said but I came back, I wanted. Derry बड़ा खुश हो जाता है और जैसे ही वहाँ पहुँचता है तो चिल्लाता चिल्लाता आ रहा है, कह रहा है देखा आपने, देखा आपने, मैं वापस आ गया। और आपको कहा था ना मैं कि मैं वापस आऊँगा, और मेरी माँ ने मुझसे कहा था कि नहीं तुम नहीं जाओगे वहाँ, लेकिन तब भी मैं वापस आ गया क्योंकि मैं यहाँ आना चाह रहा था, मैं यहाँ आना चाह रहा था। और अचानक से वो रुक जाता है, ही स्टॉप्स डेड। सब जगह शांति छा जाती है क्योंकि उसने अब मिस्टर लैम को ज़मीन पर देखा। Mister Lamb, mister you have, वो एकदम से उसकी आवाज़ जो है वो बड़ी अजीब सी हो गई है अब डेरी की। तो वो कह रहे हैं, वो कह रहा है मिस्टर लैम आप, मतलब you have. He runs through the grass, वो ग्रास की तरफ दौड़ता है और घुटनों के बल बैठ जाता है। जैसे आप इस पिक्चर में देख रहे हैं वो सीढ़ी लेकर नीचे ज़मीन पर गिर पड़े हैं, पेड़ के ऊपर से गिरे हैं, वहाँ सीढ़ी पर क्रैब एप्पल्स तोड़ रहे थे। और वो दरवाज़ा खोलकर उनके पास पहुँचता है और इस तरीके से बैठा है वो। ये आपकी बुक में ये पिक्चर दिया हुआ है। और वो कह रहा है मिस्टर लैम उठिए, मिस्टर लैम। उनके पास आ चुका है अब वो। Derry, you see, you see, came back, you said I wouldn't and they said but I came back, I wanted. He stops dead और साइलेंस हो जाता है। Mister Lamb, mister you have, mister Lamb, it's all right, you fell, I am here, mister Lamb, it's all right. वो मिस्टर लैम से उनके हाल चाल भी पूछ रहा है, सब ठीक है ना, आप गिर गए थे, आप गिर गए, मैं यहाँ हूँ, देखो मैं वापस आ गया हूँ मिस्टर लैम, सब ठीक है। वो सारी बातें कह रहा है कि देखो मैंने वादा किया था, मैं वापस आ गया हूँ, आई केम बैक। फिर वो उनको उस नाम से भी बुलाता है जिससे बच्चे चिढ़ाते थे, लैमी लैम। वो कह रहे हैं लैमी लैम, मैं देखो मैं आ गया है, मैं आ चुका हूँ। डेरी बिगिंस टू वीप। अब डेरी जो है वो ये कहते कहते उसकी आँखों से आँसू आ जाते हैं, वो रोने लगता है, वो स्टेडी हो जाता है, स्टेबल हो जाता है, यानी उसका कोई मूवमेंट नहीं हो रहा अब डेरी का। ये कहते कहते उसकी जो आवाज़ है एकदम हार्श हो जाती है, a harsh sound of wood.
उसकी आवाज़ एकदम धीरे धीरे रोने में बदल जाती है और डेरी जो है वो रोना शुरू कर देता है। ये कहकर कि मैं वापस आया लंगड़े लैम, मैं आया वापस। ये यहाँ पर कुछ मैंने मीनिंग्स भी दिए हैं। Steady, steady means stable, creak means a harsh sound of wood, swish a hissing sound, panting quick breaths. तो यहाँ हमारा फाइनल पार्ट कंप्लीट होता है। Only one chapter is left in your syllabus. Thank you all of you.